नमस्कार, आज एक नया वीडियो लेकर आए हैं जिसका टॉपिक है control and coordination in animals. अब हम लोग बात करते हैं control and coordination in animals की। हम लोग इसके पहले वाला वीडियो में देखे थे प्लांट कैसे कंट्रोल करता है, अपने आप को कोऑर्डिनेट करता है, तो ये जो है उसमें मूवमेंट द्वारा वो रिस्पॉन्स देता था। अब इसमें जो है, अब यहाँ पर बहुत सा जो है वो प्रोसेस होने वाला है जो प्लांट में नहीं होता था, केवल यहाँ पर एनिमल्स, क्योंकि उसमें नर्वस सिस्टम नहीं था और वो जो है रिस्पॉन्स केवल अपना ग्रोथ करके शो करता था, लेकिन इसमें जो है वो तेजी से मूवमेंट करके या फिर अलग-अलग तरीका से वो अपना जो है रिस्पॉन्स देता है। जैसा कि यदि कोई जो है आदमी यदि ज़्यादा गर्मी से परेशान है, मतलब कि तेज़ धूप में है, तो देखेंगे कि अपने आप उसके शरीर से पसीना निकलना शुरू हो जाएगा। इसी तरह से तो ये भी एक जो है वो कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन है। अब यहाँ पर बात आती है कि जैसे अगर कोई आदमी अचानक डर जाए तो उसमें जो है उसका हार्ट बीट बढ़ जाता है और वो जोर-जोर से हाँफने लगता है या भागने लगता है। तो ये सारा कुछ जो है वो कैसे कंट्रोल होगा, इन सबों के बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे। और कभी आपने देखा होगा यदि फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं तो ऑटोमेटिकली हम लोग का जो है वो ब्रीथिंग रेट बढ़ जाता है। तो इस तरह से करके बहुत सा हमारे शरीर में है, जैसे ही आप लाइट तेज होगा तो हमारे आंखों में जो पुपिल है वो तुरंत छोटा हो जाता है, और अंधेरा में यदि रहें या ज़्यादा लाइट से कम लाइट में जाएं तो वो बड़ा हो जाता है। तो इस तरह से करके बहुत सा हमारे शरीर में जो है वो रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। फिर उसके बाद मेमोराइज करके हम लोग जो हैं वो बहुत दिनों तक पिछला जो कुछ हुआ है उसको मेमोराइज करके रखे हुए रहते हैं। तो ये सारा कुछ जो है हम लोग देखेंगे। सबसे पहली बात आती है कि कंट्रोल क्या है। कंट्रोल का मतलब एबिलिटी टू लिमिट और चेंज। किसी भी जीव में यदि एबिलिटी है उसको किसी चीज़ को लिमिट तक पहुंचाकर छोड़ देना या चेंज करना, ये physiological process for adjusting the functioning of various interconnected system. बहुत सा हमारे शरीर में बहुत सा इंटरकनेक्टेड सिस्टम्स हैं, मतलब कि नर्वस सिस्टम, हार्मोन वाला सिस्टम, उसको इंडोक्राइन सिस्टम भी कहते हैं। तो ये सब कुछ इंटरकनेक्टेड है, एक दूसरा से रिलेटेड है। और जैसा कि हम लोग अपने मुंह में जैसे ही भोजन लेते हैं तो यहाँ पर ग्लैंड्स जो है मतलब सेलेवरी ग्लैंड्स वो एक्टिव हो जाता है और सेलाइवा का सेक्रेशन करना शुरू कर देता है। और जैसे ही अंदर भोजन जाएगा तो ये यहाँ पर पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट के थ्रू ओसोफेगस से चला जाएगा स्टोमक में, और स्टोमक में जैसे ही वहाँ जाएगा तो इसमें म्यूकस और हाइड्रोक्लोरिक एसिड ये सब जो है तथा डाइजेस्टिव एंजाइम्स जो है वो सेक्रेट होना शुरू हो जाएगा। इस तरह से करके हर जगह वो जो है अपना फंक्शन करना शुरू कर देता है। तो ये हुआ कंट्रोल करना, मतलब वो लिमिट तक पहुंचा देगा, अपना सारा फंक्शनिंग करना शुरू कर देगा। और कोऑर्डिनेशन क्या हुआ, ये जो है इसमें process of harmonious functioning of two और मोर ऑर्गन्स, हमारे शरीर में बहुत सा ऑर्गन्स हैं, उन सब में आपसी जो है वो तालमेल होगा, मतलब कि वो जो है एक ऐसा ना कि किसी दूसरे को परेशानी होने लगे। जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम है तो मुंह में जैसे ही लिया भोजन और वो तुरंत यहाँ जो है सेक्रेशन शुरू हो गया, या नाम लेते ही सेक्रेशन शुरू हो जाता है, गंध से शुरू हो जाता है। जैसे ही नाम लेंगे इमली का तो मुंह में पानी थोड़ा आ जाएगा। इसी तरह से यदि सुगंधित भोजन यदि हम लोग बगल में रखा हुआ है तो उसके गंध से भी जो है वो एक्टिवेट हो जाता है सेलेवरी ग्लैंड्स। तो इस तरह से करके इन सबों में जो है आपसी कंट्रोल के साथ साथ अब यहाँ पर कोऑर्डिनेशन होगा, दो या अधिक ऑर्गन्स जो हैं वो आपस में इंटरेक्ट करेंगे या और कंप्लीमेंट भी बन जाएंगे, कंप्लीमेंट द एक्टिविटीज और वन अनदर, एक दूसरे के एक्टिविटी में वो जो है वो सहायक हो जाएंगे, तो वो कहलाएगा कोऑर्डिनेशन। जैसे हम लोग भी करते हैं कोऑर्डिनेशन होगा, जैसे बच्चे क्लास में बैठे हुए हैं, टीचर आए पढ़ाना शुरू किए तो आप लोग भी शांति से बैठकर उनकी बातों को सुनना शुरू कर देते हैं, तो ये कोऑर्डिनेशन हुआ। और टीचर भी उन बातों को बता रहे हैं और बच्चे कभी-कभी ऐसा करना शुरू करते हैं, शोरगुल शुरू कर देंगे, तो ये जो है कोऑर्डिनेशन समाप्त हो गया। अब उनको जो है कंट्रोल करने की आवश्यकता पड़ेगी टीचर्स को, अलग-अलग डिफरेंट टाइप्स। जैसे मान लीजिए आज बच्चों का पढ़ने का मूड नहीं है तो बच्चा थोड़ा बहुत करेगा हल्ला, तो उसमें टीचर को जो है वो थोड़ा सा चाहिए कि वो कुछ ऐसा टॉपिक शुरू कर दें या उसको ऐसा मनोरंजक बना दें कि फिर से वो बच्चा जो है वो काम जो है वो पढ़ाई वाला शुरू कर दे। मतलब आपस में जो बातचीत हो रही थी उसको कैसे कंट्रोल करना है वो शिक्षक समझेंगे, और फिर बच्चे जो हैं जब उनको मन लगने लगेगा तो वो अपने आप वो जो है कोऑर्डिनेट हो जाएगा। मतलब जैसे ही कुछ क्वेश्चन पूछेंगे बच्चे जवाब देना शुरू कर देंगे, समझ में उनको आने लगेंगे। तो ये वैसा ही हमारे शरीर में भी होता है। तो ये जो है कंट्रोल के साथ साथ यहाँ हमारा जो मल्टी ऑर्गन्स हैं वो सब या सिस्टम है वो कोऑर्डिनेट करता है। जैसा कि यदि कोई फिजिकल एक्टिविटी करते हैं तो ऑक्सीजन की आवश्यकता ज़्यादा होती है। जैसे ही ऑक्सीजन की आवश्यकता ज़्यादा होगी तो हमारे शरीर में जो है वो एक्टिविटी होगा। सेंट्रल प्रोसेसर, ये जो है सेंट्रल प्रोसेसर है हमारे शरीर में दिमाग, और वो जो है अलग-अलग टाइप का वो जो है सिग्नल्स भेजेगा, जिससे जैसे ब्रीथिंग रेट बढ़ जाएगा, हार्ट बीट बढ़ जाएगा, मतलब कि सप्लाई ऑफ ब्लड वहां पर ज़्यादा होना शुरू हो जाएगा, तो ऑक्सीजन जो है वो ज़्यादा पहुंच पाएगा। इस तरह से अगर कोई आदमी डर जाता है, एक हम लोग आगे देखेंगे इसमें कि जो है वो यदि कोई डरा हुआ है तो उसमें जो है फाइट एंड फाइट और फ्लाइट हार्मोन जो है वो जैसे सेक्रेशन होगा, adrenaline hormone, adrenal glands kidney के ऊपर होता है दोनों तरफ, तो वो जो है एड्रीनालिन का सेक्रेशन शुरू कर देता है और आदमी का जो है वो कंट्रोल करने का एक सबसे अच्छा तरीका है। उस समय यदि कोई आदमी जो है वो डर गया है, भाग रहा है, या कोई एथलेट्स है वो अपने कंपटीटर से आगे होना चाहता है, तो इन सबों में एड्रीनालिन हार्मोन का मुख्य फंक्शन होता है। तो इस तरह से करके वो एक कंट्रोल करने का और कोऑर्डिनेशन का भी काम ये करता है। अब हम लोग देखें मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, जैसे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है तो एक सेल में सारा फंक्शन उसका हो रहा है, जैसे अमीबा है उसको जैसे ही वो भोजन का पता चलता है वो जो है अपना स्यूडोपोडिया से अपना भोजन ग्रहण कर लेता है, या फिर हम लोग देखें दूसरा है पारामीशियम, उसमें भी होता है, तो वो सब जो है उसमें sense organs जो है वैसा नहीं होगा, वेल डेवलप्ड। अब हम लोग देखें यहाँ मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में, तो यहाँ सबसे जो है वो हम लोग देखेंगे मल्टी सेलुलर है, लेकिन एक स्पंज को छोड़कर मल्टी सेलुलर वो भी है, लेकिन उसमें जो है टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन उसमें जो है वो नहीं पाया जाता है। तो यहाँ पर जो है वो सब यहाँ देखेंगे हम लोग मल्टी सेलुलर में, तो यहाँ इसको छोड़ के, स्पंज को छोड़कर, और ये जो है उनमें स्पेशलाइज्ड सेल होगा और वो सेल क्या करेगा, रिस्पॉन्ड करेगा स्टिमुली से, और वो कोऑर्डिनेट भी करेगा अपना एक्टिविटी को, और ये जो है नर्व सेल कहेंगे उसको। तो ये जो है मल्टी सेलुलर में क्या होगा, जैसे कि अगर हम लोग देखते हैं हाइड्रा के बारे में बात करें तो हाइड्रा जो है उसमें ऊपर टेंटिकल्स होता है, बहुत सा टेंटिकल्स है, और उन टेंटिकल्स में ये जो है मतलब पूरा शरीर में इसका जो है वो नर्व सेल होगा और सब एक दूसरा से इंटरकनेक्टेड होगा, और ऊपर जो है जैसे ही वो भोजन उसे मिलेगा तो वो जो है अपना टेंटिकल्स उसके सामने ले जाएगा, और उसमें जो है टेंटिकल्स जैसे ही जाएगा वहाँ पर तो टेंटिकल्स में होता है बहुत ही छोटा छोटा निमेटोसिस्ट, और वो जो है मतलब कि उसमें नैनो जो है वो बान जैसा छोटा छोटा उसमें रहेगा और वो टॉक्सिक सबस्टांस छोड़ता है, न्यूरोटॉक्सिक सबस्टांस छोड़ेगा और जिससे वो जो है तुरंत पैरालाइज हो जाएगा। उसका जो प्रे होगा मतलब जो शिकार है उसका, वो पैरालाइज हो जाएगा और उसे अपने टेंटिकल से पकड़ के और तुरंत वो जो है अपने माउथ, उसका ऊपर की ओर माउथ रहता है और उसमें वो डाल लेगा। तो इस तरह से करके उसमें जो है ये सेंसेशन आया कहाँ से, तो ये जो है नर्व सेल से आया और वो नर्व सेल ऐसा काम करेगा, वो जो है आपस में इंटरकनेक्टेड रहेंगे तो वो सब अपना अपना फंक्शन करना शुरू कर देगा। इस तरह से करके ये जो है कोऑर्डिनेशन और कंट्रोल होगा इसमें और अपना एक्टिविटी करेंगे तो वो जो है नर्व सेल कहलाएगा या न्यूरॉन्स कहलाएगा। ये जो है अब हम लोग देखें तो ये एक अलग है नर्वस सिस्टम हाइड्रा में जो है consist of a network of neurons joined to one another and spread throughout its body. पूरे शरीर में इसका जो है वो फैला हुआ रहेगा, इंटरकनेक्टेड रहेगा। हम लोग नर्व की बात करेंगे तो उसमें जो है इसका स्ट्रक्चर ये सब भी बताएँगे। हम लोग पिछले क्लास में पढ़े भी हैं, नाइन्थ क्लास में जो है स्ट्रक्चर न्यूरॉन का हम लोग देखे हैं, तो ये थोड़ा फिर इसमें अच्छी तरह से फिर बता देंगे। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब ये जो है नर्वस सिस्टम हम लोग का है वो कैसे काम करता है। हम लोग का जो नर्वस सिस्टम है मतलब कि यहाँ पर अब मल्टी सेलुलर हायर ऑर्गेनिज्म कहेंगे, वो लोअर ऑर्गेनिज्म की बात हम लोग कर रहे थे हाइड्रा, और हायर ऑर्गेनिज्म मतलब कि वर्टिब्रेट्स, उनमें कैसे होगा, रीढ़धारियों में कैसे होगा इसका कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, तो ये थोड़ा सा ज्यादा जो है वो वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम और साथ साथ उसमें ग्लैंड्स भी होंगे, मतलब कि हार्मोनल सेक्रेशन होगा, हार्मोन्स का सेक्रेशन होगा। और ये जो है इंडोक्राइन सिस्टम और साथ साथ इसमें जो है वो नर्वस सिस्टम, दोनों को मिलाकर कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का काम यहाँ पर चलता है। अब ये जो है हमारा नर्वस सिस्टम कैसे काम करता है, three type of basic function, इसमें तीन बेसिक फंक्शन है। पहला है कि ये रिसीव करेगा, कहीं से भी जो है वो अगर बाहर से कोई स्टिमुलस है, मतलब कोई बाहरी चेंजिंग हो रहा है एनवायरनमेंट में, जो चेंजिंग हो रहा है, तब उसमें क्या करेगा, पहला काम है इसका रिसीव करना, रिसीविंग का काम करेगा। और वो जो है अपना यहाँ पर केमिकल्स जो मतलब कि नर्व जो है वो क्या करेगा, रिसीव करने का काम करेगा। और यहाँ नर्व सेल जो है, एक एक नर्व सेल यहाँ रिसीव कैसे करता है, तो इसमें सबसे पहला है कि स्टिमुलस जो है, हम लोग इसको देखें थोड़ा सा, वो एक काइंड ऑफ एनर्जी है। जैसे लाइट है, हीट है, टेम्परेचर, तो ये सब जो है आएगा तो वो एक एनर्जी है, और वो एनर्जी जैसे ही इस पर पहुंचेगा, मतलब ये जो है receptors जिसको कहेंगे, तो रिसेप्टर्स पर जैसे ही पहुंचेगा वो वहां पर जो है उसे केमिकल में बदलना शुरू कर देगा, मतलब केमिकल प्रोसेस होगा वहां, और तुरंत उसमें से इलेक्ट्रिकल इंपल्स जनरेट होगा, और मतलब इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स जनरेट होगा, उसे इंपल्स कहा जाता है, और वो इंपल्स आगे जो है वो ट्रांसमिट करेगा। तो यहां पर ये जाएगा पासेज ऑफ सेंसरी, ये जो है वहां पर इनपुट देने का काम करेगा अबाउट इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट्स। अगर अंदर भी कुछ हो रहा है, जैसे किसी का पेट दर्द हो रहा है या कहीं पर दर्द हो रहा है, उसका भी सेंसेशन जाएगा, और बाहर में जो चेंजिंग हो रहा है उसका भी सेंसेशन जाएगा। तो ये सब जो है वो कहाँ पहुंचाएगा, ये जो है हमारे सेंट्रल प्रोसेसर के पास ये पहुंचाएगा। पहला काम हो गया। अब सेंट्रल प्रोसेसर दो हो सक होगा, इसमें एक है ब्रेन और दूसरा स्पाइनल कॉर्ड को भी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट ही इसको कहेंगे, ये प्रोसेसर है। हमारे ब्रेन जो है और स्पाइनल कॉर्ड दोनों साथ में मिलकर वो जो है सेंट्रल प्रोसेसर बनेगा, और ये मतलब ये प्रोसेसिंग का काम करता है। और दूसरा है रिस्क, ये जो है इसका अब प्रोसेसिंग होगा, मतलब जो इंफॉर्मेशन मिला इसको पास्ट ऑन सेंट्रल प्रोसेसर के पास जो गया, मतलब ब्रेन के पास जो गया या स्पाइनल कॉर्ड के पास जो गया, उसका अब यहां पर एनालिसिस होगा, उसको एनालाइज करेगा और फिर क्या रिस्पॉन्स देना है उसको डिटरमाइन करेगा। मतलब कि ये जो है अब प्रोसेसिंग हुआ, कैसा आया, जैसे मान लीजिए कि कहीं टच हुआ गर्म चीज, तो यहां से सेंसेशन गया, मतलब ये रिसीव हुआ, और ये रिसीव होके यहां पर जो है वो रिसेप्ट, यहां पर सेंसरी नर्व कहेंगे, नर्व भी तीन टाइप का होता है, सेंसरी, मोटर और रिले। तो यहां पर सेंसरी जो है वो रिसीव करके तुरंत स्पाइनल कॉर्ड तक भेजेगा इसका सेंसेशन इंपल्स के रूप में, और स्पाइनल कॉर्ड या ब्रेन दोनों जो है वो प्रोसेसिंग यूनिट है। तो यहां पर जो है कुछ एक्शन ऐसा है, रिफ्लेक्स एक्शन जिसे कहते हैं, बाद में हम लोग उसको भी देखेंगे। मतलब कि यहां स्पाइनल कॉर्ड से ही उसका प्रोसेसिंग हो गया और वो कमांड मिल गया कि अब आपको क्या करना है। ब्रेन के पास वो जब नहीं पहुंचेगा उसके पहले ही यहाँ प्रोसेसिंग होके काम हो गया और बताया कि हाथ पीछे करना है, मसल्स को इधर करना है, उधर करना है, जो भी करना है वो सारा कुछ होगा। तो ये जो है प्रोसेसिंग करके और वो रिस्पॉन्स डिटरमाइन करेगा कि क्या-क्या करना है। अब उसके बाद है तीसरा काम होगा अब रिस्पॉन्डिंग। ये जो है तीसरा फंक्शन रिस्पॉन्डिंग का है, मतलब कि जो अब वहां से कमांड मिला हमें सेंट्रल प्रोसेसर जो है यूनिट सेंस ये जो है ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, इससे जो इशू होगा मोटर कमांड जिसे कहेंगे, मोटर नर्व के थ्रू जो आएगा, अब यहाँ पर स्पेसिफिक स्ट्रक्चर या ऑर्गन जो है वहाँ पर वो आएगा और डिटरमाइन करेगा रिस्पॉन्स। मतलब कि अब वो क्या करना है हमें, जैसे मसल्स के पास आया तो अब वो रिस्पॉन्स यहाँ पर देगा कि उसको पीछे की ओर खींचना है। मसल्स और जो है ग्लैंड्स हमारे शरीर में ये जो है ये इफेक्टर कहलाता है, ये जो है रिसेप्टर है, नर्व्स जो है वो उसे कहते हैं रिसेप्टर। और जहाँ अब उसका कमांड आया, मतलब कि अब रिस्पॉन्स जो देना है वो जो करेगा वो कहलाएगा एफेक्टर। मतलब जो अब वहाँ अपना वो इफेक्ट उसका क्या होगा वो करेगा तो वो कहलाएगा एफेक्टर। यहाँ पर हो गया एक रिसेप्टर और दूसरा जो है एफेक्टर। तो वहाँ पर उसका रिस्पॉन्स करने वाला अब यहाँ पर कोई होना चाहिए, तो मसल्स है और ग्लैंड्स है। जैसा कि हम बताए थे कि यदि कोई आदमी डर जाता है तो एड्रीनालिन का सेक्रेशन होना शुरू हो जाएगा एड्रिनल ग्लैंड से। तो ये जो है यहाँ पर ग्लैंड्स हो गया एफेक्टर। फिर हाथ से यदि कुछ टच हो गया गर्म चीज तो जल्दी से हाथ पीछे खींच रहे हैं, तो इसमें पीछे खींचने में कौन मदद करेगा, वो मसल्स है। तो ये भी एक इफेक्टर हो गया। और रिसीव कौन किया, तो रिसेप्टर कहलाएगा। और रिसेप्टर कितने तरह के हैं हमारे शरीर में, ये जो है सेंस ऑर्गन, उसे कहेंगे सेंस ऑर्गन। और ये सेंस ऑर्गन जो है फाइव सेंस ऑर्गन्स हमारे शरीर में है, जैसा कि आई, ईयर, नोज, टंग, ये चार हो गया जो हमारे यही पर है, हेड के पास ही है। और इसमें हम लोग देखेंगे एक पांचवा जो है वो है स्किन, सबसे बड़ा ऑर्गन भी ये कहलाएगा, इसका जो है सरफेस एरिया सबसे ज्यादा है। और ये जो है सेंस ऑर्गन ये भी एक बड़ा है। और ये जो है थर्मो रिसेप्टर का काम करेगा, थिग्मो रिसेप्टर का काम करेगा और प्रेशर को भी ये रिसीव करने का काम करता है। जैसा कि अब गर्म ठंडा का अनुभव स्किन से होता है, कुछ टच हुआ तो उससे भी होता है। तो ये टच वाला यदि हो रहा है तो यहाँ थिग्मो रिसेप्टर कहलाएगा। जैसा कि हम लोग उसमें पढ़े थे थिग्मोनेस्टी, थिग्मोट्रॉपिज्म, तो वैसा ही टच वाला हमारे शरीर में जो है वो यहाँ पर रिसेप्टर लगा हुआ है, तो इसको कहेंगे यहाँ पर थिग्मो रिसेप्टर। और इसमें दोनों चीज है, थि-, थिग्मो और थर्मो, मतलब टेम्परेचर को भी ये जो है टेम्परेचर से भी ये रिस्पॉन्ड करने वाला है। तो इसमें दो तरह का रिसेप्टर हो गया, थर्मो रिसेप्टर और थिग्मो रिसेप्टर। इसी तरह से अब आंख की बात करते हैं, तब इसमें क्या है, फोटो रिसेप्टर लगा हुआ है। रिसेप्टर क्या है, हम लोग थोड़ा सा इसके बारे में ही जान लें। तो ये जो है रिसेप्टर, ए सेल और group of cells in a sense organ which is sensitive to a particular type of a stimulus such as light, sound, smell, taste, heat, pressure, ये सबसे यदि वो रिस्पॉन्ड करता है तो उसे रिसेप्टर कहते हैं। और ये कहाँ रहेगा? सब सेंस ऑर्गन में रहेगा। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अब देखें कौन-कौन सा रिसेप्टर कहाँ रहेगा। इसमें जो है सबसे पहला हम लोग का है आईज। तो आईज जो है इसमें होगा रिसेप्टर कौन सा, ये है फोटो रिसेप्टर, फोटो रिसेप्टर होगा जो लाइट के लिए, ये जो है फोटो रिसेप्टर ये किस, किसके प्रति ये जो है किसको रिसीव करेगा, ये जो है लाइट, लाइट के लिए है। दूसरा जो है हम लोग का ईयर, ईयर्स में होगा यहां जो है, यहां पर अब साउंड, हम लोग कान से क्या सुनते हैं तो ये साउंड रिसेप्टर, तो यहां पर साउंड का रिसेप्टर्स, इसको कहेंगे फोनो रिसेप्टर्स, ये लगे हुए होंगे यहां पर, और ये क्या करेगा, साउंड के लिए होगा। फिर इसी तरह से हम लोग देखें ये जो है हम लोग का नोज, नाक से क्या होगा, इसमें हम लोग स्मेल, तो यहां पर जो है इसको कहते हैं नाक से यदि रहेगा ऑलफैक्ट्री, ऑलफैक्ट्री receptors इसमें लगा हुआ होगा, और किसके लिए है, स्मेल के लिए होगा। इसी तरह से टंग, टंग में ये जो है टेस्ट, खट्टा मीठा, ये जो है कड़वा हम लोग स्वाद का अनुभव करते हैं, तो ये जो है इसमें रहेगा रिसेप्टर जो लगा हुआ है वो टेस्ट के लिए गस्टेटरी receptors, गस्टेटरी receptors होगा, और ये जो है टेस्ट के लिए होगा। अब लास्ट में हम लोग देखें ये स्किन हम लोग का है, स्किन क्या करेगा, इसमें होगा थिग्मो रिसेप्टर, ये क्या करेगा टच के लिए, और थर्मो रिसेप्टर, ये जो है हीट के लिए होगा, ये रिसीव करने का काम ये करेगा थिग्मो receptors का, ये जो है ये सारा कुछ। अब ये क्या करेगा, जैसे इसमें जो receptors लगा हुआ है, जैसे फोटो receptors, तो ये लाइट हुआ, लाइट क्या है, light is a form of energy. अब इसमें जो फोटो receptors लगे हुए हैं आंख में, वो जो है वो रॉड शेप और कोन शेप, हम लोग पढ़ेंगे ऑप्टिक नर्व के बारे में तो जानते हैं कि उसमें जो है वो रहता है रॉड शेप्ड और कोन शेप्ड ऑप्टिक नर्व होता है, जो कलर के लिए और इंटेंसिटी ऑफ लाइट के लिए। कोन शेप्ड जो है वो कलर के लिए होगा और रॉड शेप्ड जो है वो इंटेंसिटी ऑफ लाइट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो ये जो है यहाँ पर रिसीव करेगा, जैसे आंख में जो है वो आगे लेंस लगा हुआ है और वो स्ट्रक्चर आप लोग जानते हैं। तो आंख का जो स्ट्रक्चर है हम लोग थोड़ा सा इसको एक बार देख लें। यहाँ पर इसमें लेंस लगा हुआ है और ये जो है यहाँ पर इसमें इस तरह से ये ऑप्टिकल फाइबर, ये जो है ऑप्टिक नर्व्स, जैसा कि हम लोग जानते हैं ऑप्टिकल मतलब प्रकाश, तो ये जो है ऑप्टिक नर्व्स होगा। और ये जो है ऑप्टिक नर्व्स यहाँ से जो सेंसेशन आएगा, मतलब ये कन्वेक्स लेंस है, यहाँ पर पुपिल है और ऊपर हम इसको बना देते हैं, ये यहाँ कॉर्निया हो गया। तो जैसे ही यहाँ से लाइट आएगा तो ये जो है इस तरह से यहाँ पर पहुंचेगा और जिसका इमेज बनेगा तो यहाँ पर जो है अब यहाँ सेंसेशन होगा, ये है फोटो रिसेप्टर लगा हुआ रहेगा। ये क्या करेगा, फोटो receptors जो है मतलब ये लाइट को यहाँ पर केमिकल यहाँ जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड करेगा। अब यहाँ पर उसे केमिकल रिएक्शन करके और यहाँ पर ये कन्वर्ट कर देगा इलेक्ट्रिकल सिग्नल के रूप में, और इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो है वो यहाँ पर ऑप्टिक नर्व्स, ऑप्टिक नर्व्स के थ्रू ये जाएगा और ब्रेन के पास, और ब्रेन जो है उसको एनालाइज करेगा। फिर एनालाइज करके और यदि रिकॉर्ड पहले से बना हुआ है मतलब मेमोरी है उसमें, तो ये काम करेगा, और अन्यथा फिर वो नया चीज को डिटेक्ट किया। तो इस तरह से ये जो है डिटेक्शन का काम होगा। तो ये फोटो रिसेप्टर वाला काम होगा। इसी तरह से हम लोग देखें यदि ईयर्स में है तो यहाँ पर भी साउंड receptors जो लगा हुआ है वो यहाँ फोनो रिसेप्टर कहलाएगा, वो भी कॉक्लिया, कॉक्लिया के पास होता है। मतलब कि यहाँ पर ऐसे हम लोग देखते हैं कि ये जो है यहाँ पर ईयर के पास ये कॉक्लियर और यहाँ जो है इसमें तीन हड्डी जो है थ्री बोन्स होते हैं कान में। यहाँ पर हैमर, ये जो है आगे इस तरह से हम लोग फिर डिटेल्स में और पढ़ेंगे। तो ये जो है ईयर में ऐसे जो है तो यहाँ से पहुंचेगा यहाँ तक जो है वाइब्रेशन जो है ये यहाँ हम लोग का ईयर ड्रम से पहुंचता है और ये तीन जो हड्डियां हैं वो इसमें काम करेंगे। और ये जो है सबसे इसमें जो बात है कि हमारे शरीर के भी सबसे छोटी हड्डी कान में होती है और वो जो है उसे यहाँ पर तीन होगा, हैमर, एनविल और स्टायरप। तो ये जो है इसमें तीन हड्डियां जो है वो वाइब्रेशन को बढ़ाने का काम करेगी और ये जो है कॉक्लियर फ्लूइड इसमें रहता है, इस फ्लूइड में ये जो है यहाँ तक भेजेगा और फिर उसके बाद यहाँ पर लगा हुआ है इसमें फोनोरिसेप्टर, ये जो है फोनोरिसेप्टर लगा हुआ रहेगा और ये सब जो है ये ले जाने का काम करेगा, ये जो है और नर्व्स इसका जो है वो ब्रेन तक पहुंचाएगा। तो इस तरह से ये हो गया आई, यहाँ ईयर का काम हो गया। इसी तरह से हमारे नाक में भी ये जो है यहाँ पर नाक का जो हम लोग पोर्शन देख रहे हैं ये इस तरह से ये यहाँ पर आंख वाला पोर्शन हो गया, ये हो गया, और यहाँ कान वाला, मतलब ये वाला हम लोग यहाँ देखे, ये वाला यहाँ देखे, और नाक वाला में यहाँ पर लगा हुआ रहेगा इसमें ऑल्फैक्टरी receptors, इसमें जो है ऑल्फैक्टरी receptors होंगे और ये क्या करेगा, सेंसेशन स्मेल का करेगा और इसको जो है वो ब्रेन तक पहुंचाने का काम, यहाँ पर इसमें ब्रेन है और ये जो है पहुंचाने का काम यहाँ पर भी करेगा। और इससे हमें बैड ऑर्डर, स्वीट ऑर्डर, मतलब जो है गंध अच्छा, बदबू, खुशबू, ये सारी चीज़ों को हम लोग का जो है नाक डिटेक्ट करता है और वो पहचान लेगा। तो इस तरह से करके अब यहाँ पर की बात करें, ये जो है जीभ टंग में होगा हम लोगों का जो है ये होता है यहाँ पर गस्टेटरी रिसेप्टर, मतलब टेस्ट, स्वीट, और यहाँ जो है सॉर, साल्टी, ये सब जो है जगह, और यहाँ पर बीटर टेस्ट का होता है। तो ये जो है रिसीव करने का काम करेगा, यहाँ टेस्ट का रिसीवर यहाँ लगा हुआ है, मतलब गस्टेटरी receptors लगा हुआ है, और ये टेस्ट को रिसीव करके ब्रेन के पास भेजेगा। वो भी वैसा ही केमिकल फॉर्म में ये जो है उसको बदल देगा, ये जो है वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल में जल्दी से, और फिर वो आगे की ओर उसे इम्पल्स जिसे कहते हैं उसके फॉर्म में ये भेजेगा। और इसी तरह से अब है टच, स्किन, हर जगह जो है हम लोग का स्किन है, तो ये जो है टच के लिए थिग्मो रिसेप्टर, और अगर हीट की बात करें तो थर्मो रिसेप्टर लगा हुआ है, वो इसे वैसे ही हीट का और टच के लिए भी वैसे ही रिसीव करके यहाँ से सेंसेशन भेज देगा, और वो जो है स्पाइनल कॉर्ड को भेजेगा। स्पाइनल कॉर्ड जो है वो रिसीव करके जरूरत होगा तो वहीं से काम कर देगा, और नहीं तो फिर ब्रेन के पास वो जो है प्रोसेसिंग के लिए भेजेगा। और वहां से जो आता है कमांड जिसे कहते हैं, मतलब वो जो अब प्रोसेसिंग करने के बाद कमांड भेजेगा, वो यहाँ आने के लिए जो है वो लगा हुआ रहेगा मोटर नर्व्स, और वो मोटर नर्व्स कहलाएगा जो उधर से अब मैसेज को ला रहा है और इफेक्टर तक पहुंचाने का काम करता है। तो ये जो है रिसेप्टर्स भी उसमें रहेंगे, मतलब ये जो है रिसेप्टर इधर से और इधर से मोटर नर्व, ये कहलाएगा सेंसरी, और इधर से मतलब हमारे शरीर से अगर या मतलब आउट आउटसाइड से जो यहाँ तक मैसेज पहुंचाने का काम कर रहा है वो कौन हुआ, ब्रेन तक मैसेज पहुंचाने का काम किया वो है रिसेप्टर, और इधर मतलब कि सेंसरी हुआ। और जो उधर से रिस्पॉन्स लाने का काम जो कर रहा है, वो कमांड लाने का काम कर रहा है, वो है मोटर, मोटर नर्व कहेंगे। और फिर दोनों को वहां पर वो जोड़ने का काम करेगा, मतलब ब्रेन से जोड़ने का काम करेगा नर्व को, सेंसरी और मोटर दोनों को, या फिर स्पाइनल कॉर्ड से जोड़ने का काम करता है, उसे रिले कहा जाता है। तो इस तरह से हम लोगों ने आज देखा कि ये कैसे काम करता है। अब हम लोग इसे विस्तृत ढंग से नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे और लगातार वीडियो लाते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।